आपको भी ऐसे चीडिया के डॉक्स के कैसे भी बच्चे मिलें उनकी सिवा करना तो फोड़ा सा फ्लेट कर देंगे जिससे की है आराम चलिया और अलो गाइस कैसे हो तो आज हम हमारे फार्मोग का रहे हैं और अभी हम आपको एक मज़दार पीद बता रहे हैं आप इदर इनका जन्म हो गया चोटे से प्यारे से चीलिया के बच्चे का तो अब हम इसको दूप खेतों के बीच में सेंटर में है तो दूप काफी तेज है तो उसके लिए हम थोड़ा सा उसको कवर करेंगे और थोड़ी सी अच्छी जगह बनाएंगे ताकि आराम से यां दूप मे अब हम थोड़ा सा चाया करेंगे पानी है तो अब तो यह अब हम पतानी अब है और इनकी मम्य पतानी अब है वह रही है तो अब हम इसको एक तो में यह लेके आया हूं थोड़ा सा लकडी है और उदर देखो आप वह उदर लकडी और बड़ी वाली कट्री है तो पूरा हम कवर्ड करके इसको चाया में रखेंगे ताकि यह थोड़ा सा फ्लेट कर देंगे जिससे कि आराम से रहा और एक चोटा आप वह लक उनकी टीटोडी की साइधा करने के लिए ला रहा है सूविद्धा के लिए ला रहा जारा है माल और उदर बचा आजा रहा ही बच्चों आजाए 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 है तो हमने जो लक्रिया है थोड़ी सी काती है अब इसको चारों तरफ कवर करने होगा क्योंकि वहाद धूप हो रही है देखिए साथियों यह हमारा खेत है इसके बीच में एक टीटोडी नाम का एक ही होता है उसने अंडे दिये चिल चलाती धूप और धेलों के बीच में और उपर आप देख सकते हैं कि 43 सेल्सियस डिग्री तापमान चला है कड़ी धूप पड़ी है और हम अभी अपने खेत पर आये हैं और आते ही हमने देखा कि चार अंडों में से एक अंडे में से छोटा बच्चा यह निकल चुका है अब इस थोड़ा सा शेड बना रहे हैं ताकि बारिश के अंदर भी यह परिशान नहीं होए हम इसकी जीवन रक्षा के लिए बर्सक पोशिश कर रहे हैं इतनी दूप पड़ रही है कि आप देख सकते हैं कि पसिलना पसिलना में हो रहा हूं फिर भी हम एक जीव की रक्षा के कि आपर बाहर निकलने की कोशिश मैं क्योंकि उसकी मम्मी आएगी तब तक वह अंदर रेगी बागी मम्मी गई वह भी बाहर आगी कि इतना मस्ता हमने उसके लिए घर मना आया है और हमने पानी पी रख दिया बिल्कुल राइड गर्मी बहुत ज्यादा है और एसे छोटे चीडिया के बच्चे होते हैं इनके पानी का जो बंदूबसते वह भी आप घरमी में करो और खाने का भी देना चाहिए इनको तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना अमरे चैनल को तो मिलते हैं नेक्स टुडियो में तब तक के लिए भाई